हेलो दोस्तों, स्वागत है WDCODERS में। लास्ट video में हमने डिज़ाइन रेडी कर लिया था थोड़ा, और नेक्स्ट वर्क हम Shared Component का इस video में करेंगे। चलते हैं स्क्रीन पे। मैंने प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं Expense Item करके ये आ रहा है, ठीक है। तो हमें इसको डिज़ाइन करना है। सबसे पहले Expense Item को मैं डिज़ाइन करता हूँ। बैकग्राउंड कलर थोड़ा ऐड कर लेते हैं। और इसमें करके ऐड करता हूँ P Y will be five, P G white, shadow भी थोड़ा ऐड करना पड़ेगा, राउंडेड करते हैं फुल, फुल नहीं हमें एल जी ठीक रहे, ठीक है, सही है। तो हमें एक तो करना है हेडिंग ऐड, जिसमें हमें दिखाना है अपना amount, R S dot amount, सब सपोज हमने ये ऐड कर दिया है, ठीक है। दूसरा हमें करना है एक बनाना पड़ेगा डिव, इसमें एक पैराग्राफ होगा डेट के लिए, ये हो जाएगी हमारी डेट, सपोज ये हो गया ट्वेंटी थ्री अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ठीक है, पैराग्राफ हो जाएगा, रिचार्ज करके डिस्क्रिप्शन हो जाएगा। ये दो बार आ गया, रिफ्रेश करके देखता हूँ, हाँ हाँ ये बिल्कुल ठीक आ रहा है, सही है। अच्छा पास करता हूँ ऐड टेक्स्ट ग्रे फाइव हंड्रेड और एक्सेस हो जाएगा, फॉन्ट मीडियम हो जाएगा, और तो कर देता हूँ एम टी टॉप से फाइव, ठीक है। आ, चलो ये सही है, डिस्क्रिप्शन भी आ रहा है। डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा आ, इसको करता हूँ इन लाइन लाइन फ्लेक्सर में कर दूँ, अच्छा फ्लेक्स कॉल भी करना पड़ेगा और गैप थोड़ा ऐड करना पड़ेगा कम से। हाँ ये सब कुछ ठीक आ रहा है। मैं रिफ़्रेश करूँगा, ये भी हो गया। अच्छा मैंने इसके लिए ना ये जो बॉक्सेस में आ रहा है अभी लिस्ट आइटम में मैंने ये भी ऐड कर दिया है, मार्जिन से सिक्स हो गया, फ्लेक्स बना दिया, फ्लेक्स कॉल कर दिया है और गैप भी ऐड कर दिया ताकि दोनों ठीक है। अगर मैं इसको रिमूव करता हूँ तो देखो कैसे आ रहा है, ठीक है। तो ये भी मैंने ऐड कर दिया है।
अच्छा ये दोनों काम हमारे हो गया। आ, इसमें थोड़ा सा मैं मीडियम नहीं बोल्ड करता हूँ, ये अमाउंट रहेगा हमारा। और अब मैं बनाता हूँ, थोड़ा बटन भी हमें बनाने पड़ेंगे। एक राउटर लिंक मुझे बनाना पड़ेगा, ये हो जाएगा एक तो एडिट के लिए, ठीक है। एक राउटर लिंक हमें बनाना पड़ेगा डिलीट के, और इसमें ऐड करना पड़ेगा टू। अभी मैं मेन ये जो होम पेज है उसको देता हूँ, तो करते हैं रिलेटिव, इनको हम बनाने वाले हैं एज अ एब्सोल्यूट। अच्छा हमें यहाँ पे ऐड करना है, क्लास ऐड कर लेता हूँ। क्लास से पहले ना इसको पोजीशन थोड़ी ठीक कर लेते हैं। एब्सोल्यूट और राइट से हो जाएगा फोर। कैसा आ रहा है? हाँ दोनों बिल्कुल ठीक आ रहा है, सही है। करते हैं फ्लक्स कैप कर देते हैं ऐड is four, ठीक है। अब इसमें मेन करना है हमें colour add, class font bold हो जाएगा, अच्छा मीडियम हो जाएगा। और अभी के लिए टेक्स्ट ब्लू 500 और होवर पे हम चेक कर लेते हैं ब्लू 600 और होवर पे इसको अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल सही आ रहा है अभी, लेकिन इसमें हमें कलर ऐड करना है रेड। ये बिल्कुल ठीक आ रहा है, बिल्कुल सही। अच्छा ये दोनों भी पोजीशन ठीक होगी, इसकी भी पोजीशन बिल्कुल ठीक होगी। इसमें तो हमें यही डिज़ाइन करना था। अच्छा दूसरा क्या है कि हमें ना अभी डायनेमिक डेटा भी तो दिखाना है। मैं उसके लिए ना एक आइटम और ऐड कर लेता हूँ और उसका नेम कुछ और चेंज करता हूँ। ये मैं थंडर क्लाइंट से ही ऐड करूँगा अभी फ़िलहाल के लिए। करते हैं कि बैंड चार्ट, ठीक है, सेंड करता हूँ, हो गया ऐड, ठीक है। अभी इसको रिफ़्रेश करके भी देख लेते हैं, थ्री आइटम्स आ रहे हैं या नहीं। अच्छा ठीक है, थ्री आइटम्स आ रहे हैं। अब मेन क्या है कि हमें ना इसको थ्री आइटम्स को डायनेमिक भी करना है। डायनेमिक के लिए सबसे पहले Expense Item में ना प्रोप्स ऐड करते हैं, प्रॉप्स, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा आइटम, एक हो जाएगा ये ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। फिर मैं कोमा ऐड कर देता हूँ। इस आइटम को हम यूज़ करने वाले हैं, जैसे कि ये हमारा अमाउंट है, अमाउंट में कर्ली ब्रेसेस लगा हो गया, और अभी ना सबसे पहले यहाँ से आइटम भी सेंड कर लेते हैं, आइटम भी तो आइटम इज इक्वल ये नहीं, और ये वाला नेम सेम होना चाहिए तभी वर्क करेगा। की भी अच्छा की भी ऐड करनी होती है क्योंकि ना ये एरर देगा, अभी तो नहीं दे रहा है लेकिन एरर देता है क्योंकि ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएगा, ठीक है। मैं अभी फ़िलहाल के लिए कि आइटम डॉट आई डी और डिफ्रेंशिएट ये वाला काम तो अमाउंट भी आ रहा है, चेंज हो गया ना according to the data. Main है डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन से पता चलेगा कि हमने अभी ब्रॉडबैंड वाला भी ऐड किया था तो कैसे आ रहा है। ब्रॉडबैंड रिचार्ज, ब्रॉडबैंड रिचार्ज आ रहा है ना यहाँ, तो ये वाला भी हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है। अच्छा, दूसरा हमें यहाँ पे डेट भी ऐड करनी पड़ेगी। डेट मैं ऐसे ऐड कर रहा हूँ, डेट करके, ठीक है। अच्छा, तो डेट भी हमारी ऐड हो गई है, चेक करके देखते हैं। अच्छा, डेट हमारी अभी ये आ रही है, लेकिन अगर हम चेंज करना चाहें, क्योंकि हमें ना चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी, जो फॉर्मेट हमें चाहिए ना उस फॉर्मेट के बेस पे हमें करना है, तो मोमेंट को भी हम यूज़ कर सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी के लिए मैं मैंने ये, आप देख सकते हैं कि हमारा डेटा आ गया है, ठीक है। दूसरा, और ये डायनेमिक भी अभी है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्रिएट वाला ऑपरेशंस को परफॉर्म करेंगे, ठीक है। क्रिएट वाला ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और फॉर्म भी डिज़ाइन करेंगे, दोनों काम करेंगे। अभी के लिए ना मैं एक पैकेज है जो हमें इंस्टॉल करना है। आपने देखा होगा कि इंट्रो वाली वीडियो में जब हम क्रिएट करेंगे, सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो एक टोस्टर आएगा, ठीक है। उस टो, टोस्टर को ना हमें इंस्टॉल करना है। ये पैकेज है, मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी जब हम फॉर्म को डिज़ाइन करेंगे और डेटा को ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये वाला हमारा काम हो गया है। लिस्ट में यहाँ पे भी डेटा आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्रिएट वाला ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.